Hello everyone, welcome to my youtube channel caring mom by hk आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ discuss करने जा रही हूँ कि बच्चों की नजर कैसे उता रही है ऐसा formula बताऊँगी जिसमें आपको कोई भी जंदित नहीं करना जो भी समान में बताऊँगी वो easily available है आपकी kitchen में आज कल के जमान में हम बहुत ही scientifically सोचते हैं और कुछ लोग तो नजर लगने जैसी बातों पर believe भी नहीं करते अगर आप भी believe नहीं करते तो please आप वीडियो को अभी शोड़ कर जा सकते हैं लेकिन कहीं न कहीं हम सब अपने बड़े बज़र्गों के द्वारा माननी जाने वाली बातों पर ज़कीन तो करते हैं इसी category में आती है बच्चों को नजर लगने का concept so अगर आपका बच्चा भी अचानक से जुद करने लग गया है रोता रहता है तो आप समझ लीजिए कि आपके बच्चे को नजर लग गई है आपके बच्चे का behavior पहले अच्छा था लेकिन एक दम से उसका behavior जो है वो change हो गया है तो आपके बच्चे को नजर लग चुकी है कई बार क्या होता है कि हमारा बच्चा जो होता है बहुत ही ज़्यादा सुन्दर होता है और हम कभी कभार उसे बाहर दिखकर जाते है तरह तरह के लोगों की नजर बच्चे पर बढ़ती है और कई बार नजर लगने के chances बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते है और बच्चे को नजर लग जाती है तो बच्चे को नजर गर पे ही लग जाती है कि बार गर पे कोई आया होता है और बच्चे को उसकी नजर लग सकती है वैसे तो यह भी धारना है कि नजर बच्चे को माता जा पेटा की भी लग जाती है यसलिए मां को बच्चे के मुह को ज्यादा तर द आइए मैं आपको कीचन में मिलने वाले समयं से पिना किसी इंज़ से रोदारने की धीबत आती हूं क्या लेना है हमने किचन से नमक साल्ट जो हम सबजी में डालते हैं वही सिंपल साल्ट उसे क्या करना है कि हमने मुठी बर करनम क्लीए बच्चे के और डारेक्शन लेफ टूराइट होनी चाहिए बात में क्या करना है कि नमक को चलते पानी में फेंग दीजिए आपके आस पास कहीं भी चलता हुआ पानी नहीं है में कई बार होता है कि नदी बगरा होती है पास में कई बार नहीं होती तो क्या करना है कि किचन के सिंक में जाम बरतन वाश करते हैं वहां नमक को फिंग दीजिए टैप को ओपन कर दीजिए और आप देखना कि बच्चे की नजर उतर जाएगी जैसा अच्छा है मैं अपने बच्चे के साथ ऐसा ही करती हूँ, मैंने कभी को बहुत बड़ी जन्चरट नहीं किये, कई बार होता है कि मैं बच्ची को बाहर ले کر जाती हूँ, महां भोख खुश रहती है, लेकिन घर आके वो जिद करने लग जाती है, तो जब मैं ऐसा करती हूं तो उसके जो behavior में है बहुत ही ज़्यादा change आ जाती है hope so जो वीडियो है आपके लिए helpful होगा आप इस method को ज़रूर अपनाई है और comment करके मुझे ज़रूर बताना thank you for watching my video friends, thank you